बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज बनाने जा रही हूँ अपना बहुत ही पसंदीदा सा एक फ़ास्ट फ़ूड की रेसिपी जो मुझे बहुत ही पसंद है। बाहर की चाहे वो ठेले वाली फ़ास्ट फ़ूड हो या स्ट्रीट फ़ास्ट फ़ूड हो, मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इसे मैंने सोचा आज घर पे ही ट्राई करूँ, क्योंकि बाहर की ज़्यादा खाना तो हेल्थ के लिए अच्छे बिल्कुल नहीं होते हैं। तो इसके लिए मैंने कुछ सब्जियाँ ले ली हैं, इसको मैंने पहले अच्छी तरीके से क्लीन कर लिया है और एक शिमला मिर्च को हमने दो टुकड़ों में काटा है और अंदर के जो बीज है हमने उसे साइड कर दिए हैं और इसके पतले पतले स्लाइसेस हमने यहाँ पे कट कर लिए हैं। इसी तरीके से हमने यहाँ पे गाजर भी लिया है और इसे भी हमें इस तरीके से पतले पतले स्लाइसेस कट करना है और उसके बाद इसके भी लंबे लंबे लच्छे इस तरीके से कट कर लेने हैं। जब कोई भी वेजिटेबल आप काट रहे हो तो उसके लच्छे अगर लंबे हो तो देखने में थोड़ा अट्रैक्टिव लगता है और वो बहुत अच्छे से कुक भी हो जाते हैं, प्रॉपरली कुक होते हैं। और इसके बाद हमने यहाँ पे बंद गोभी लिया है, एक टुकड़ा लिया है इसका और इसे भी हम इस तरीके से लंबे लंबे काट लेना है। आप देख सकते हैं कि मैं किस तरीके से काट रही हूँ। जब इसके लच्छे लंबे होंगे तो देखने में भी ये अच्छे लगेंगे और बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और कुक भी बहुत अच्छे से हो जाएंगे। तो इसी तरीके से हमने यहाँ पे सारे बंद गोभी को काट लिए हैं। अपने हिसाब से आप थोड़ी सब्जियाँ और भी अलग-अलग सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं इसमें। इसके बाद हमने एक मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, इसको भी हमने स्लाइसेस में इस तरीके से कट कर लेना है। दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है, मेरे साथ बने रहना चाहते हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मेरे फेसबुक पेज है वहाँ भी आप हमें ज़रूर फॉलो करें। और प्याज हमने कट कर लिया है। अब हमने एक यहाँ पे कुकुम्बर लिया है जिसे खीरा भी कहते हैं। तो इस तरीके से लंबे लंबे हमें इसे भी पहले कट कर लेना है। ये देखिए हमने यहाँ पे सारे खीरे को काट लिया है। अब हमें कुछ ग्रीन चिली है उसे भी हमें अच्छी तरीके से एकदम बारीक बारीक सा चॉप कर लेना है। और तीखा जो है वो अपने हिसाब से आप कट करें। अगर ज़्यादा मिर्ची पसंद है तो आप दो तीन बढ़ा लें, अगर कम पसंद है तो एक ही रखें, या आप चाहें तो इसकी जगह सॉस भी इस्तेमाल करेंगे हम लोग। इसके बाद हमने यहाँ पे पंद्रह से बीस लहसुन की कलियाँ ले ली हैं, क्योंकि इसमें गार्लिक जो होता है वो बहुत मास्ट होता है और इसका जो फ्लेवर होता है ना वो बहुत कमाल का आता है इसमें। तो मैंने थोड़ा ज़्यादा करके ही इसमें डाला है और यहाँ पे देखिए एकदम बारीक सा चॉप कर लिया है। तो चलिए अब चलते हैं बनाने की प्रोसेस में। यहाँ पर देखिए वेजिटेबल बिल्कुल हमारी रेडी हो गई है और यहाँ पे हमने कुकुम्बर और ग्रीन चिली भी ले लिया है कट करके और लहसुन भी हमने बारीक चॉप कर लिया था। इसके बाद हम यहाँ पे एक बर्तन गरम करेंगे और इसमें हम डालेंगे पानी। पानी हमने थोड़ा ज़्यादा ही रखा है और इसमें वन टेबल स्पून हमने रिफाइंड ऑयल डाला है और हाफ टेबल स्पून यहाँ पे सॉल्ट डाला है। जब पानी अच्छे तरीके से बॉईल हो जाएंगे तब हम इसमें ऐड करेंगे चाउमीन। आप कोई भी चाउमीन ले सकते हैं, चाहे वो मोटी वाली हो या पतली वाली हो। हमने यहाँ पे मोटी वाली जो चाउमीन होती है हमने वही का इस्तेमाल किया है। ये आपको ग्राम के हिसाब से दो सौ ग्राम के लगभग होंगे ये।
और इसे हम ढक के बॉईल नहीं करेंगे क्योंकि ये बहुत जल्दी से बॉईल हो जाते हैं और पानी जो है वो सारा का सारा बाहर निकल आता है। तो इसीलिए आप इसे खुले में ही इस तरीके से कुक करें और ये आपको सात मिनट लगेंगे, पाँच से सात मिनट में ये बहुत अच्छी तरीके से पक जाते हैं और आपको इसे एट्टी परसेंट ही बॉयल करना है दोस्तों। ये आप देख सकते हैं एट्टी परसेंट ये पक चुका है, क्योंकि ज़्यादा अगर ओवर कुक कर लेंगे या हंड्रेड परसेंट इसे पका लेंगे तो एक दूसरे में चिपकने लगेंगे। इसके बाद हमने इसे छान लिया है। छानने के बाद हमने इस पर उसी वक्त ठंडा ठंडा पानी भी डाल दिया था। इससे क्या होंगे कि ये स्टिकी नहीं होंगे, ये चिपकेंगे नहीं। आप चाहें तो थोड़ा सा तेल डाल के भी उसे मिक्स कर सकते हैं ताकि वो एकदम ही प्रॉपर रहे और एक दूसरे में चिपके नहीं। इसके बाद हमने यहाँ पे एक कढ़ाई गर्म की है और इसमें हमने चार से पाँच टेबल स्पून तेल ले लिया है, रिफाइन ऑयल का इस्तेमाल किया है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएंगे तो हम उसे अच्छी तरीके से स्प्रेड कर लेंगे, क्योंकि ये एल्युमिनियम की कढ़ाई है, इसमें जो है चाउमीन वो चिपकने लगती है, तो इसीलिए हमने इसे हीट कर दिया था और अच्छी तरीके से और तेल को अच्छी तरीके से मिला लिया था। तेल गर्म होने के बाद हमने बारीक चॉप किया हुआ लहसुन डालेंगे और लहसुन को हम एक से दो बार चला लेंगे। उसके बाद तुरंत में ही हम इसमें डाल देंगे प्याज। प्याज को एक से दो बार चलाने के बाद ही हम एकदम फटाफट इसमें ऐड करेंगे कैरेट। कैरेट जो होता है वो थोड़ा हार्ड होता है, तो आप इसे प्याज डालने के तुरंत बाद ही इसमें डालें। इससे क्या होगा, ये बहुत अच्छे तरीके से कुक हो जाएंगे। और एक से एक मिनट कम से कम हमने इसे कुक किया है। उसके बाद ही हमने इसमें कैप्सिकम और हमने जो बंद गोभी है वो इसमें ऐड कर दिया है, ग्रीन चिली भी ऐड कर दिया है और इन सबको दो से तीन हाथ हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसे पकाना बिल्कुल भी नहीं है। हमने गैस का फ्लेम इस टाइम लो रखा है। One tablespoon vinegar, one tablespoon chilli sauce, two tablespoon soya sauce डाला है और इसकी क्वांटिटी जो है इसके बाद हमने यहाँ पे डाला है वन से two tablespoon tomato sauce. आप चाहें तो इसमें रेड चिली सॉस भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर क्योंकि ग्रीन चिली सॉस भी डाला है, ग्रीन चिली भी हमने यहाँ पे चॉप करके डाला है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे रेड चिली सॉस को स्किप किया है। सॉस जो है वो अपने हिसाब से आप थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके बाद हम इसमें चाउमीन डालेंगे और इन सबको अच्छी तरीके से हम मिक्स करेंगे। ये आप देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से मिक्स हो रहा है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा सॉल्ट और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे गोल मिर्च, जिसे ब्लैक पेपर कहते हैं। ब्लैक पेपर ये पाउडर है, ये हमने इसे स्प्रेड कर लेना है। और नमक हमने यहाँ पे हाफ टेबल स्पून से भी कम डाला है, क्योंकि हमने चाउमीन बॉईल करते वक्त भी थोड़ा सा डाला था और सॉस में भी ऑलरेडी सॉल्ट होते हैं, इस बात का आप ख्याल रखें। और इसके बाद इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। हमने यहाँ पे एक चम्मच ले लिया है, दूसरी साइड से स्पैचुला है, छोलनी, और इन दोनों से हमने इस तरीके से इसे मिक्स कर लिया है। इसे हाई फ्लेम पे आपको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है ताकि ये अच्छी तरीके से बने। और ये आप देख सकते हैं चाउमीन जो है वह एकदम ही खिले खिले बने हैं।
और एकदम ही ठेले वाले जैसे लग रहे हैं। तो आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें। आप चाहे तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं या इसकी ग्रेवी भी आप तैयार कर सकते हैं। और एकदम ही ये वेज चाउमीन बहुत ही टेस्टी बनेगी और लगेंगे कि बिल्कुल ही हमने स्ट्रीट फूड या ठेले वाली चाउमीन खाई है। हमने इसे खीरा और गाजर प्याज सलाद के साथ हमने इसे सर्व किया है। इस टाइप के सलाद इसके साथ खाने से ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे साथ बने रहने के लिए मेरे चैनल को लाइक share subscribe ज़रूर कीजिए, मेरे पेज को भी ज़रूर फॉलो कीजिए। और चाउमीन बहुत ही खिले खिले बने हैं तो मैं इसे ट्राई करती हूँ। One bite, wow this is so yummy. तो प्लीज़ आप इसे ट्राई।